हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel Q garden Patna में। तो आज की वीडियो जो होगी वो फुल वीडियो होगी भिंडी पे ही, और भिंडी का फुल डिटेल्स भी हम लोग आपके साथ शेयर करेंगे। मैंने इसे कैसे अपने छत पे ग्रो कर रखा है, तो वीडियो को चलिए शुरू करते हैं और हार्वेस्टिंग भी मैं साथ में थोड़ा सा दिखा दूँगी।
ये मेरा 10 फीट लंबा और 4 फीट चौड़ा ग्रो बैग है, जिसमें ज़्यादा कोकोपीट डाला गया है और पाँच बोरी मिट्टी और एक बोरी बर्मी डालकर पूरे अच्छे से इसे मिक्स किया गया है। और फिर हम इसमें हाफ में भिंडी लगाएँगे और हाफ में हम अदर सब्जी लगाएँगे। तो इस तरह से पूरे मिट्टी को मैंने मिक्स करवा दिया अच्छे से। और भिंडी के जो भी बीज है मैंने 24 घंटा के लिए फूलने के लिए डालकर उसे ग्रो बैग में, मतलब इसे मैंने हाफ में लगाया है तो 28 बीज मैंने इसमें डाला है। वहीं हमारी भिंडियाँ पंद्रह दिन की हो गई है और ये देख सकते हैं पत्तों पे लीफ माइन का अटैक भी हो गया है, तो इसे हम हटा देंगे पत्ते को काट कर। इस तरह से देख सकते हैं वाइट वाइट होंगे और दो जब पत्ते भी दो से चार हो गए हैं तो ये ग्रोथ भी काफ़ी अच्छी है, बस नीचे के पत्ते हम हटाते रहेंगे। वहीं अब हमारी भिंडियाँ जो 25 दिन की अब ये भिंडियाँ हो गई हैं और इनका ग्रोथ देख सकते हैं, अब लीव्स भी बड़े हो गए हैं और काफ़ी अभी तक मैंने इसमें कोई ठोस खाद नहीं डाला है, बस वही सारा चल रहा है। और ये भिंडियाँ जो हैं अब काफ़ी अच्छी थोड़े थोड़े फ्रूट्स भी आने लगे हैं। तीस दिन के बाद जो है भिंडियों में थोड़ी फ्रूटिंग छोटी छोटी होने लगती है। तो इस तरह हम अपने पौधे को पूरा हर मंथली कीड़े का भी इसमें काफ़ी ज़्यादा अटैक होता है। तो हर पंद्रह दिन पे मैं नीम की पत्ती में गौमूत्र को डीप करके रखती हूँ और उसे हर पंद्रह दिन अगर देखती हूँ कि लीफ माइन या फिर कोई और कीड़ा जल्दी आ रहा है, ज़्यादा आ रहा है, तो सप्ताह में भी उसका स्प्रे कर दीजिए और जिससे आपका कीड़े का अटैक कम होगा। और भिंडी में हो ये चींटी बहुत ज़्यादा भी लगती है, तो चींटी के लिए आप हल्दी का प्रयोग करें और हल्दी का हमेशा छिड़काव करते रहें जिससे चींटियाँ दूर रहेंगी। वहीं मैं बता दूँ कि जब हम कोई भी प्लांट लगाते हैं तो लिक्विड मैन्योर भी उसमें डालते हैं, तो मैं लिक्विड मैन्योर अपने घर में तैयार करती हूँ, फिर पानी में डाइल्यूट करके उसे 45 दिन पे मैं अपना इस भिंडी में मैंने 45 दिन पे डाला है। और फिर हमारी जो भिंडियों की ग्रोथ है वो काफ़ी अच्छी होगी, क्योंकि मैंने इसमें अभी तक कोई ठोस खाद तो वैसे डाला नहीं है। वहीं हमारी जो भिंडियाँ होती हैं वो 45 दिन से 50 दिन में हार्वेस्टिंग के लायक हो जाती है। तो आप अपनी भिंडियों की हार्वेस्टिंग शुरू कर सकते हैं 45 दिन के बाद। और साइज आप देख लीजिए, जब भिंडी का टूटने लायक हो जाए तो कर लीजिए। ये जो मेरा स्लॉट है बिल्कुल भिंडिया इसमें रेडी हो गई है और ये मैं कोकोपीट वाली स्लॉट है। और वहीं मैंने एक अलग अपना जो है मिट्टी में जो भिंडी लगाई है वो भी एक स्लॉट मेरा है। तो मैंने दोनों में कोई फ़र्क ही नहीं देखा। अगर बहुत से कहते हैं तो वैसा कोई फ़र्क दिखा ही नहीं। ये जो मेरी स्लॉट है इसमें मिट्टी और गोबर बस है और वो नीचे मतलब सूखी पत्तियाँ डालकर ये भिंडी लगाई गई है। दोनों को जो मैं जब डिफरेंस देखती हूँ तो कुछ अंतर नहीं लगा, ऐसा कुछ नहीं लगा कि इसमें कम फ्रूटिंग हो रही है या फिर उसमें ज़्यादा फ्रूटिंग हो रही है।
दोनों मुझे सेम ही लगा। तो ये भ्रम आप लोग निकाल दें कि बर्मी डालेंगे तो ज़्यादा फ्रूटिंग होगी, गोबर डालेंगे तो कम फ्रूटिंग होगी, कोकोपीट में लगाएँगे तो ज़्यादा, ऐसा कुछ नहीं होता है। बस बीज सही होनी चाहिए भिंडी की और खाद की मात्रा एकदम क्वांटिटी सही होनी चाहिए। तो उस जब मिट्टी में लगाएँ तो 50 परसेंट गोबर एकदम जितनी मिट्टी उसकी उतनी ही गोबर आप रखिए। वहीं पौधों की गुड़ाई करना भी नहीं ज़रूरी है। पौधे की गुड़ाई से क्या होता है ना कि हमारा रूट जो है नीचे वो कटता है। अब रूट कटेगा तो एक तो वो स्लो रिलीज फर्टिलाइज़र का भी काम करेगा और दूसरा जो है नया रूट भी बनाएगा। अब नया रूट बनेगी, नई होता है नया खून नया जोश, तो पौधों को भी ये चीज़ होता है कि जब नया रूट्स रहेगा तो उसकी जो मिट्टी से पोषक तत्व लेने की कैपेसिटी होगी वो अच्छी होगी, तो फ्रूटिंग भी थोड़ी बहुत अच्छी होगी। तो इस बात का भी बहुत इम्पोर्टेंट होता है। कीड़े का क्या है, कीड़े तो वो लगेंगे ही, नी मतलब नीचे के पत्ते खासकर मतलब कीड़ों से वो डैमेज होते रहते हैं। तो नीचे के जब पत्ते आपको लगे तो उसे हटा दीजिए और फंगीसाइड का स्प्रे कर दीजिए। वैसे कोई इसकी नहीं होती है। हाँ, थोड़ा पत्ता पलट के भी आप देख लीजिए कि पत्तों में कीड़ा लगा है कि नहीं लगा है, ये आपको देखने का है। तो यही सब छोटी-छोटी चीज़ें होती हैं। और भिंडियाँ भी काफ़ी अच्छी, भिंडी कभी भी आप लगाइए तो 15 फरवरी से लेकर के 15 मार्च तक हार्डली लगा लीजिए, उससे ज़्यादा लेट नहीं कीजिए, नहीं तो फ्रूटिंग कब लेंगे, गर्मियाँ फिर शुरू हो जाती है, हीट वेव चलता है तो पौधे डैमेज हो जाते हैं। तो इन सब चीज़ों का भी है समय, बीज और खाद, ये तीन इम्पॉर्टेंट होते हैं। उन्हीं तीनों को ध्यान में रखकर छत पे ऑर्गेनिक सब्जियाँ लगाकर आसानी से खा सकते हैं। और भिंडी में पानी का भी काफ़ी ख्याल रखिए, कभी भी भिंडी को ड्राई मत होने दीजिए, इससे बिल्कुल ड्राई पसंद नहीं है ये, मतलब थोड़ा मॉइस्चर इसमें मेंटेन रहेगा तो फ्रूटिंग काफ़ी अच्छी होगी और भिंडियाँ भी जो है काफ़ी आपका हेल्दी रहेगा। और गर्मी है तो आप सुबह शाम कोशिश करें कि भिंडियों में पानी डालें। वहीं भिंडियों की जो हार्वेस्टिंग होती है वो आपको हर दूसरे दिन भिंडी प्रोड्यूस करती है। अब इतनी क्वांटिटी में जब दो ही चार एक प्लांट से अगर हर दूसरे दिन भिंडी निकल रही है तो भिंडी तो अपना फल सारा बनाने में लगा दिया, तो अभी तक तो मैंने इसमें सिर्फ लिक्विड ही खाद डाला है। लेकिन जब भिंडी हम हार्वेस्टिंग कर रहे हैं, इस स्लॉट का तो मेरा फर्स्ट हार्वेस्टिंग है, बट और स्लॉट में मैंने तीन चार बार हार्वेस्ट कर लिया है, तो अब हमें इसमें तो ठोस खाद भी देना है ना। तो जब आप पचास दिन में जब आप हार्वेस्ट कर ले दो तीन बार, तो पर भिंडी का जो हमारा एक प्लांट है उसमें एक मुट्ठी बर्मी या एक मुट्ठी गोबर उसके रूट्स के आसपास डालकर उसे गुड़ाई कर दें ताकि लंबे समय तक आप फ्रूटिंग ले सके। तो यही सब छोटी-छोटी चीज़ें हैं। Thank you.